Hello friends, welcome to Study with Harshit. Important question and answer series Business Environment and Legal Aspects of Business. Question number 6 है हमारा, What is termination of contract? Termination of contract क्या होता है? Termination of contract mutual agreement, जब दोनों पार्टी जो है एग्री हो जाती हैं एंड करने के लिए किसी भी कॉन्ट्रैक्ट को। कॉन्ट्रैक्ट क्या हुआ कि एक जो है लीगल डॉक्यूमेंट होता है जो इसमें दोनों पार्टी एग्री होती हैं कि ये इन इन कंडीशन को हमें फॉलो करते हैं और हम दोनों जो है इस चीज़ को फॉलो करेंगे। ये एंड कैसे कैसे होता है? म्यूचुअल एग्रीमेंट, जब दोनों पार्टी एग्री हो जाती हैं कि भाई अब हम ये एग्रीमेंट एंड करते हैं। या परफॉर्मेंस, कॉन्ट्रैक्ट जो है टर्मिनेट होता है, क्यों? क्योंकि पार्टी जो है दूसरी एक जो है फुलफिल नहीं कर पा रही होती है जो कॉन्ट्रैक्ट में उसने ऑब्लिगेशंस करे होते हैं, वायदे करे गए होते हैं, वो वादे पूरे न होने की वजह से वो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो जाता है, टर्मिनेट हो जाता है। Impossibility of performance, circumstance arise हुए कि जो है इम्पॉसिबल हो गया जो कॉन्ट्रैक्ट में टर्म एंड कंडीशन है उनको फॉलो करना, इस वजह से भी टर्मिनेट हो जाते हैं कॉन्ट्रैक्ट। कॉन्ट्रैक्ट जो है कैंसिल होते हैं जब पार्टीज जो है रीस्टोर करती हैं position before the contract was made. Usually ये होते हैं ड्यू टू फ्रॉड, मिस रिप्रेजेंटेशन और मिस्टेक की वजह से। टर्मिनेशन बाय ब्रीच, अगर जो है एग्रीमेंट में जो है पार्टी जो है दोनों पार्टी होती हैं, उनमें से एक ने जो है डेटा लीक कर दिया या कोई दूसरे पार्टी की सेंसिटिव इंफॉर्मेशन उसने लीक कर दी, तो टर्मिनेशन जो है डेटा ब्रीच की वजह से भी होता है। A breach of a binding agreement is when one party fails to uphold the end of bargain, which can include anything from revealing confidential information. Confidential information leak हो जाती है to make a late payment. ये सभी पॉइंट्स थे termination of contract के। I hope friends आप सभी को समझ में आए होंगे। इस सीरीज में हमारी 12 वीडियो से एक बार आप सभी को ज़रूर देखें और भी सभी सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट question answer series हमारे YouTube channel study with Harshit पर अवेलेबल हैं। Thank you so much.